हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ इंग्लिश का फुटप्रिंट्स विदाउट फीट बुक से sixth chapter the making of a scientist. ठीक है, इसके ऑथर है ROBERT W. PETERSON। चलिए सबसे पहले ब्रीफ इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। यहाँ पे जिस साइंटिस्ट का बात किया जा रहा है उनका नाम है Richard Ebright। ठीक है, उनको कई सारे अवार्ड मिले हैं। Has received the Searle Scholar Award and the Schering Plough Award for biochemistry and molecular biology. ये दो अवार्ड इन्हें मिला है। ठीक है, याद करने का जरूरत नहीं है क्योंकि ये सब एग्जाम में आता नहीं है, सिर्फ आप साइंटिस्ट का नाम याद रखिए, Richard Ebright। ठीक है, इतना से हमें समझ में आया कि वो काफ़ी एक रिनाउंड साइंटिस्ट है। It was his fascination for butterfly that open the world of science to him. ये हमारे लिए काम का बात है। इनका जो साइंटिस्ट बनने का जो सफ़र है वो स्टार्ट हुआ था बटरफ्लाई से। वो बटरफ्लाई की तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड थे और यही curiosity का वजह से, यही फैसिनेशन का वजह से साइंस का दुनिया उनके लिए खुला और वो आगे चल के साइंटिस्ट बने। ठीक है, अब इसी को डिटेल में हमें समझना है क्या हुआ था एग्जैक्टली उनके साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है कि at the age of 22 a former scout of the year excited the scientific world with a new theory on how cells work. बोला जा रहा है कि 22 साल की उम्र में एक स्काउट ऑफ द ईयर जो पहले इंसान रह चुका है, उस इंसान ने 22 साल की उम्र में, जो कि काफ़ी यंग एज है, उसने पूरे साइंटिफिक वर्ल्ड को एक्साइट कर दिया, मतलब उसमें कोहराम मचा दिया। किससे? With a new theory on how cells work. उस इंसान ने एक नया थ्योरी दिया था जिससे, जिसमें यह बताया गया था कि सेल्स काम कैसे करते हैं। ठीक है, जैसे ही ये थ्योरी उन्होंने दिया, यहाँ पे इसी साइंटिस्ट का बात हो रहा है Richard Ebright का, कि उन्होंने सिर्फ 22 साल की उम्र में, इतनी छोटी उम्र में ही पूरे साइंटिफिक वर्ल्ड को हिला के रख दिया अपने एक थ्योरी से। उस थ्योरी में बताया हुआ था कि सेल्स कैसे काम करते हैं। इसका जिक्र चैप्टर के लास्ट में भी होगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और ये पहले स्काउट ऑफ द ईयर रह चुके हैं। स्काउट मतलब एक ऐसा इंसान जो स्काउटिंग में पार्टिसिपेट करे और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करे तो उसको स्काउट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिलता है। तो वो ऐसे इंसान थे। हमारे लिए उतना एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इसको याद करना जरूरी नहीं है। आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि काफ़ी यंग में, काफ़ी यंग एज में ही एक इंसान ने एक बहुत ही भयंकर थ्योरी दे दी, दे दिया था कि कैसे सेल्स काम करता है, जिससे पूरा साइंटिफिक वर्ल्ड हिल चुका था। ठीक है, और उस इंसान का नाम था Richard Ebright। फुल नेम बात करें तो Richard H. Ebright। ठीक है, and his college roommate explain the theory in an article in the Proceedings of the National Academy of Science. ये एक साइंटिफिक जर्नल है। तो रिचर्ड एक एच Ebright ये एक इंसान थे और उनके एक कॉलेज रूममेट थे। आगे हमें स्टोरी में पता चलेगा वो रूममेट कौन थे। ठीक है, इन दोनों ने मिलकर ही ये थ्योरी को, कौन सा थ्योरी कि सेल्स कैसे काम करते हैं, ये थ्योरी को एक आर्टिकल में एक्सप्लेन किया था और वो आर्टिकल छपा था इस साइंटिफिक जर्नल में। जर्नल का नाम है Proceedings of the National Academy of Science. इस साइंटिफिक जर्नल में आर्टिकल छपना एक काफ़ी बड़ा बात होता है। तो इन, इन दोनों ने मिलकर एक बड़ा काम किया ही था, तो जाहिर सा बात था इसमें छपना जरूरी है। ठीक है, तो ये सब नाम वगैरह उतना याद करने का ज़रूरत नहीं है, ये सब आता नहीं है एग्जाम में, ठीक है। सिर्फ आप इतना, क्योंकि आगे चल के बहुत काम का बात याद करना है आपको, तो अभी ये सब इन्फॉर्मेशन भर लेंगे दिमाग में तो चैप्टर टफ लगेगा। अभी के लिए आप सिर्फ इतना याद करके रखिए कि साइंटिस्ट का नाम है Richard H. Ebright. काफ़ी कम उम्र में ही उन्होंने ये भयंकर सा थ्योरी दे दिया था, इसका जिक्र आगे भी होगा, ठीक है। और ये कॉलेज रूममेट का नाम भी हमें आगे पता चलेगा। आगे पढ़ते हैं। It was the first time that this important scientific journal had ever published the work of college students. तो ये देखिए, 22 साल की उम्र में Richard H. Ebright कॉलेज में थे, तो ऐसा पहली बार हुआ था कि इतना इंपॉर्टेंट साइंटिफिक जर्नल जिसका नाम है Proceedings of the National Academy of Science, इस जर्नल ने किसी कॉलेज स्टूडेंट का आर्टिकल या फिर वर्क पब्लिश किया हो, समझे? तो आप समझ ही सकते हैं कि इस साइंटिफिक जर्नल में आर्टिकल पब्लिश होना कितना बड़ा बात माना जाता था। In sports, that would be like making the big leagues at the age of 15 and hitting a home run and hitting a home run your first time at bat. अगर आप इसको स्पोर्ट्स से कंपेयर करें तो ये ठीक उसी तरीका है, उसी तरीके से है कि मान लीजिए आप सिर्फ 15 साल की उम्र में एक बड़ा मैच खेलने चले गए, ठीक है, यहाँ पे बेसबॉल मैच का, स्पोर्ट का बात हो रहा है, क्योंकि अमेरिका, अमेरिका पे बेस्ड है ना ये स्टोरी, तो वहाँ पे बेसबॉल चलता है। तो आप सिर्फ 15 साल की उम्र में एक बड़ा सा मैच खेलने चले गए और आपने पहले ही मैच में क्या कर दिया, होम रन हिट कर दिया बैट्स के साथ। होम रन क्या होता है यहाँ पे समझाया हुआ है। होम रन का मतलब अगर आपने ऐसा बॉल को हिट किया कि वो फील्ड के बाहर चला जाए तो उसको होम रन कहते हैं। या फिर होम रन ये भी होता है कि जब आपने बॉल को हिट किया और उसके बाद सेफली सभी बेसेस पे दौड़ के आ गए अपने वापस होम प्लेट पे विदाउट स्टॉपिंग, इसको भी होम रन, होम रन कहते हैं। और आपने अगर बॉल मार के ग्राउंड के बाहर लग, निकाल दिया तो वो भी होम रन कहलाएगा, ठीक है। तो जैसे एक बड़े मैच में एक नया नया प्लेयर आता है, वो भी कम उम्र का प्लेयर आता है और आते ही होम रन हिट कर देता है, जितना सक्सेसफुल वो माना जाता है उतना ही सक्सेसफुल ये भी था कि किसी 22 साल के उम्र के कॉलेज स्टूडेंट्स का जो वर्क है वो इस महान साइंटिफिक जर्नल में छपा हुआ था। ये भी एक महान इंसिडेंट है, ठीक है। इसी को कंपेयर किया गया है स्पोर्ट के साथ। तो याद करने लायक कुछ भी नहीं है, इसके ऊपर क्वेश्चन कभी नहीं आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। For Richard Ebright, it was the first in a long string of achievement in science and other field. Richard Ebright के लिए ये पहला सक्सेस था। ऐसे उन्होंने कई सारे अचीवमेंट्स पाए हैं अपने लाइफ में, उसमें से ये पहला था, ठीक है। And it all started with butterfly, और इनका ये जो अचीवमेंट का सिलसिला है वो स्टार्ट हुआ था बटरफ्लाई से। तो ये तो हो गया जवानी का कहानी। अब हम शिफ्ट करेंगे बचपन में कि कैसे इनका ये इतना इंटेलिजेंट माइंड और ब्राइट माइंड कैसे इसका जर्नी स्टार्ट हुआ। तो देखिए, लिखा है कि an only child Ebright grew up north of Reading Pennsylvania. तो बोला गया है कि एब्राइट का जो जन्म हुआ था वो हुआ था रीडिंग नाम के एक स्मॉल टाउन में जो कि है पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। और वहाँ पे ये इकलौते बच्चे थे, इनका कोई दोस्त नहीं था, कोई भाई बहन नहीं था साथ में खेलने के लिए। There wasn't much I could do there he said. वो अपने एक इंटरव्यू में बोलते हैं कि वहाँ पर मैं ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहा था। कहाँ पे? रीडिंग में। I certainly couldn't play football और baseball with a team of one. मैं अकेले तो फुटबॉल और बेसबॉल जैसे गेम तो नहीं खेल सकता हूँ। There was one thing I could do, लेकिन मैं एक काम कर सकता था अकेले। वो काम क्या था? कलेक्ट थिंग्स, चीज़ों को कलेक्ट करना। तो वो क्या इकट्ठा करना शुरू किए, देखिए आगे पता चलेगा हमें। अभी के लिए आप सिर्फ इतना याद कर लीजिए कि इनका पालन पोषण कहाँ पे हुआ था, रीडिंग पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। ये जगह का नाम याद रखिए, आगे जिक्र होगा। और दूसरा बात ये याद रखिएगा कि इन्होंने अकेले, आ, कलेक्ट थिंग्स को कलेक्ट करना स्टार्ट किया, ठीक है। देखिए सो ही डिड, उन्होंने कलेक्ट करना स्टार्ट भी किया, एंड did he ever, और वो हमेशा कलेक्ट ही करते रह गए। क्या कलेक्ट किया देखिए, beginning in kindergarten, KG class में उन्होंने स्टार्ट किया। एब्राइट कलेक्टेड बटरफ्लाई, तो ये हमें नया बात पता चल रहा है, उन्होंने बटरफ्लाई कलेक्ट करना स्टार्ट किया, ठीक है। With the same determination that he has marked all his activity, और जैसे वो हर काम को करते हैं काफ़ी डिटर्मिनेशन के साथ, उसी डिटर्मिनेशन के साथ उन्होंने बटरफ्लाई कलेक्ट करना भी स्टार्ट किया था, ठीक है। और बटरफ्लाई का जिक्र से आपको कुछ याद आ रहा होगा, यहाँ पे स्टार्टिंग में मेंशन था कि वो बटरफ्लाई से इतना अट्रैक्टेड हुए कि तभी जाके साइंटिस्ट बन पाए। बटरफ्लाई का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है उनके लाइफ में। He also collected rocks, fossils, coins. तो बटरफ्लाई के अलावा वो ये, ये सब चीज़ भी कलेक्ट करते थे। He became an eager astronomer too, sometimes star gazing all night. इसके साथ साथ उनका इंटरेस्ट एस्ट्रोनॉमी में भी था, वो रात रात भर तारे देखते रह जाते थे, ऐसा उनके बारे में बताया गया है। आगे देखिए, फ्रॉम द फर्स्ट, तो देखिए सबसे पहले कौन सा क्लास का जिक्र है, के जी क्लास, ठीक है, किंडरगार्टन। तो यहाँ के जी, तो यहाँ पे उन्होंने बटरफ्लाई कलेक्ट करना स्टार्ट किया था। अब के जी के बाद कौन से क्लास में जाएंगे, क्लास वन में। तो फ्रॉम द फर्स्ट, यहाँ पे फर्स्ट मतलब क्लास वन, ठीक है। He had driving curiosity along with a bright mind. उनका नेचर जो था उसमें काफ़ी curiosity था, उनको मन में काफ़ी जिज्ञासा था, ये ऐसा क्यों है, चीज़ों को जानने का इच्छा था उनमें, ठीक है। और साथ ही साथ विथ अ ब्राइट माइंड, उनका दिमाग भी काफ़ी शार्प था, काफ़ी तेज़ था। तो जो जो हम रेड से अंडरलाइन कर रखे हैं ना, उस पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि चैप्टर का नाम क्या है, the making of a scientist. एक साइंटिस्ट कैसे बनता है, क्या-क्या चीज़ चाहिए होता है साइंटिस्ट बनाने के लिए। पूरा चैप्टर हम यही चीज़ ध्यान में रख के समझेंगे कि समझेंगे कि रिचर्ड एब्राइट में ऐसा क्या क्वालिटी था कि वो साइंटिस्ट बने, ठीक है। तो पहला क्वालिटी हमें यहाँ पे पता चल रहा था, जो हम रेड से अंडरलाइन कर रखे कि वो किसी भी काम को काफ़ी डिटर्मिनेशन के साथ करते हैं। ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड हो गया, ठीक है। यही मेन क्वेश्चन बनता है इस चैप्टर का।
दूसरा क्वालिटी उनमें क्या था कि वो काफ़ी curious थे चीज़ों को लेके और उनके पास एक ब्राइट माइंड भी था, समझे। आगे देखते हैं। He also had a mother who encouraged his interest in learning. उनके पास एक ऐसी माँ थी, अ, जो काफ़ी उनको सपोर्ट करती थी, उनको इनकरेज करती थी चीज़ों को सीखने में, ठीक है। ये माँ का रोल बहुत बार आता है एग्जाम में, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। She took him on trips, उसकी माँ उसे ट्रिप्स पे ले जाती थी घुमाने के लिए, क्योंकि अब जब बाहर निकलते हैं बहुत चीज़ सीखते हैं। इसके साथ साथ उन्हें कई सारे रिसोर्सेज खरीद के देती थी, जैसे कि telescope, microscope, camera, mounting material, ये सब चीज़ देके लेके देती थी। And help him in many other ways, और भी कई तरीके से उन्हें हेल्प करती थी, ठीक है। I was his only companion until he started school, his mother said. उसकी माँ बोलती हैं कि जब तक वो स्कूल में ना चला गया हो, ठीक है, स्कूल से पहले उसकी माँ ही उसकी इकलौती साथी थी, क्योंकि वहाँ पे रीडिंग पेंसिल्वेनिया में पहले ही बताया गया था कि यहाँ पे कोई दूसरा कोई बच्चा नहीं था, तो Ebright का एक, Ebright का एक ही साथी था, उसकी माँ, माँ, ठीक है। देखिए, After that I would bring home, uh, friends for him. जब वो स्कूल जाना स्टार्ट कर दिए Richard Ebright, तो उनके दोस्त बने, तो उनकी माँ उनको दोस्तों को घर पे बुलाने लगी, ठीक है, ताकि साथ में खेलेंगे, कुछ सीखेंगे। बट एट नाइट, लेकिन रात के समय में we just did things together. रात के समय में तो सिर्फ माँ बेटे हैं, तो दोनों मिलके ही एक्टिविटी करते थे। Richie was my whole life after his father died when Richie was in third grade. जब रिचर्ड, उनको रिची कहा गया है, उनकी माँ उसको रिची बुलाती थी, जब वो तीसरे क्लास में थे तो उनके पिता का मौत हो गया, ठीक है। तो उसके बाद उनकी माँ की ज़िंदगी में सिर्फ रिचर्ड ही रह गए। She and her hus-, her son spent almost every evening at the dining room table. हर शाम को दोनों माँ बेटे डाइनिंग रूम के टेबल पे बैठते थे। If he didn't have things to do, I found work for him, not physical work but learning things. उसकी माँ बोलती है कि अगर मैं देखती थी कि रिचर्ड कुछ, रिचर्ड के पास कुछ करने को नहीं है, तो मैं उसे कुछ काम देती थी। काम ऐसा नहीं कि जाके बर्तन धो दो, ऐसा कोई काम नहीं, बल्कि ऐसा काम करवाती थी जिससे वो कुछ सीख पाए। His mother said he liked it, he wanted to learn. और वो सब काम रिचर्ड को पसंद भी आता था क्योंकि उसे सीखना पसंद था, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अभी देख हमने जितना भी यहाँ पे पढ़ा है इसमें माँ का रोल पता चल रहा है कि माँ ने क्या-क्या किया था। एक तो ये हो गया इनकरेज करती थी, तो इनकरेजमेंट हो गया एक पॉइंट। दूसरा उन्होंने रिसोर्सेज ये सब खरीद के दिए, telescope, microscope, camera, mounting material वो प्रोवाइड की। उसके बाद उसे गाइडेंस देती थी, साथ ही साथ कंपेनियनशिप, कोई फ्रेंड नहीं था तो एक साथी के रूप में उसकी माँ उसके साथ बात करती थी, एक्टिविटी में पार्ट लेती थी, ठीक है। चलिए, तो जो जो ग्रीन से अंडरलाइन कर रखे हैं वो सब माँ का रोल है।
आगे लिखा हुआ है एंड लर्न ही डिड, और रिचर्ड सीखता भी चला गया आगे। He earned top grades in school. School में हमेशा क्लास में अच्छा ग्रेड से अच्छा ग्रेड आता था, फर्स्ट आता था वो, ठीक है। On every, on every day things he was just like every other kid. और बाकी चीज़ों में ऐसा नहीं किसी पढ़ाई लिखाई में, पढ़ाई लिखाई में तो वो अव्वल था ही, मतलब टॉप क्लास का था। इसके साथ साथ वो बाकी चीज़ों में जैसे कोई भी काम वगैरह हो गया, उन सब चीज़ों में वो दूस-, दूसरे बच्चों की तरह था, उसकी माँ बताती है। By the time he was in second grade, अब वो सेकेंड क्लास में पहुंच गए। पहले क्लास में क्या क्या था वो सब यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। अब सेकेंड क्लास, दूसरे क्लास में क्या हुआ, Ebright had collected all 25 species of butterfly found around his home time, home, home town. यहाँ पे बोला ही गया था कि जब वो किडन गार्डन में थे, केजी क्लास में थे, तभी उन्होंने बटरफ्लाई कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया था। और यहाँ से लेके जब वो क्लास 2 तक पहुँचे थे, उन्होंने कितना बटरफ्लाई कलेक्ट कर लिया था उनके घर के आसपास, ठीक है, जितने भी बटरफ्लाई के स्पीसीज थे उनमें से 25, टोटल 25 स्पीसीज ऑफ बटरफ्लाई उन्होंने कलेक्ट कर लिए थे। वो सभी स्पीसीज का यहाँ पे नाम लिस्ट दिया हुआ है, इसे भूल के भी याद नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश पढ़ रहे हैं हम लोग, साइंस तो नहीं पढ़ रहे कि इतना डिटेल में जाएंगे। आप सिर्फ इतना ही याद रखिए कि क्लास 2 तक उन्होंने बटरफ्लाई के सभी 25 स्पीसीज कलेक्ट कर लिए थे जो उनके घर के पास मिल रहे थे, ठीक है। चलिए, That probably would have been the end of my butterfly collecting, he said. Richard Ebright बोलते हैं, आगे किसी ने इंटरव्यू लिया होगा, ठीक है, हो सकता है ऑथर ने इंटरव्यू लिया हो, तो उनको रिचर्ड एब्राइट बोल रहे थे कि हो सकता था कि ये मेरा क्लास 2 में ज-, जब मैंने सभी बटरफ्लाई के स्पीसीज कलेक्ट कर लिए तो यही मेरा बटरफ्लाई कलेक्टिंग का एंड था। अब इसके आगे मेरा कोई लेना देना नहीं होना, होना था बटरफ्लाई के साथ। लेकिन तभी क्या हुआ कि मेरी माँ ने मुझे एक बच्चों का बुक, चिल्ड्रंस बुक ला के दिया जिसका नाम है the travels of monarch X. इसको हाईलाइट करके रखें इसलिए क्योंकि इस बुक का रोल पूछा जाता है, ठीक है। ऊपर में यहाँ पे हम माँ को हाईलाइट किए थे, मदर, मदर का रोल पूछा जाता है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे इस बुक का रोल पूछा जाता है कि ये बुक का क्या रोल था। ये बुक एक चिल्ड्रन बुक था। ये बुक में बताया गया था कि कैसे मोनार्क बटरफ्लाई, एक टाइप का बटरफ्लाई होता है, ठीक है, कैसे ये बटरफ्लाई माइग्रेट करते हैं टू सेंट्रल अमेरिका। इनका माइग्रेशन के बारे में इस बुक में लिखा हुआ था, ठीक है। बुक का नाम से ही समझ सकते हैं, द ट्रैवल्स ऑफ मोनार्क, ठीक है। Open the world of science to the eager young collector. जब ये बुक उन्होंने पढ़ा तो पूरा साइंस का दुनिया उनके लिए खुल गया। और ये स्टार्टिंग से ही हमारे एब्राइट जो थे, ये, आ, ईगर थे, curiosity था उनमें, ठीक है, और काफ़ी यंग थे और कलेक्टर भी थे, ठीक है, चीज़ों को कलेक्ट करते थे।
तो पहला रोल हमें पता चल रहा है इस बुक का कि अगर ये बुक नहीं आता तो उनका बटरफ्लाई कलेक्टिंग का जो जर्नी है वो एंड हो जाता, लेकिन ये बुक आने से ये जर्नी बरकरार रहा, ठीक है। उसके बाद ये बुक उनमें काफ़ी ज़्यादा curiosity जगाया, ये दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है। At the end of the book, उस बुक के एंड में रीडर्स को इनवाइट किया गया था कि आप भी बटरफ्लाई माइग्रेशन को स्टडी करने में हेल्प कीजिए। कैसे हेल्प करना था? बोला गया था कि आप लोग को क्या करना है, बटरफ्लाई को टैग करना है। They were asked to tag butterfly for research by doctor Frederick A Urquhart. Very important name है, इनका नेम, नाम का जिक्र बहुत बार होगा इस स्टोरी में, ठीक है। Of the University of Toronto Canada. तो ये एक, अ, रिसर्च कर रहे थे कि बटरफ्लाई को, बटरफ्लाई का माइग्रेशन को ये स्टडी कर रहे थे। तो इन्हों-, इन्होंने कहा था कि आप, आप क्या कीजिए, बटरफ्लाई को टैग कीजिए। बटरफ्लाई को टैग करने का मतलब क्या होता है कि आप किसी एक बटरफ्लाई को कैच कीजिए और उसके पंख के पीछे एक पेपर का जो स्टिकर होता है वो चिपका दीजिए, ठीक है। फिर बटरफ्लाई उड़ के कहीं जाएगा, जो भी इंसान अगर वो बटरफ्लाई कैच करता है वो इंसान देखेगा वो स्टिकर लगा हुआ है, वो इंसान क्या करेगा, वो बटरफ्लाई को या फिर जो भी इन्फॉर्मेशन है वो उस रिसर्चर के पास पहुंचा देगा, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारे बटरफ्लाई में ये स्टिकर चिपकाया जाता है और ये पाया जाता है कि वो बटरफ्लाई कहाँ कहाँ उड़ के गया, उनका माइग्रेशन, अ, स्टडी करने में हेल्प होता है इससे, ठीक है। तो Ebright की माँ क्या करती है, डॉक्टर यूकार्ट को लेटर लिखती है और बोलती है कि हाँ मेरा बेटा भी आपका इसमें हेल्प करना चाहता है, बटरफ्लाई को टैगिंग करना चाहता है। और soon and soon Richard Ebright was attaching light adhesive tag to the wings of monarch. तो डॉक्टर यूखार्ट ने क्या किया, बहुत सारे एडहेसिव टैग्स, टैग्स जो थे, स्टिकर्स जो थे वो इनके पास भेज दिया। तो Ebright तो कुछ दिन बाद क्या करने लग गए, यही एडहेसिव टैग्स जो मोनार्क बटरफ्लाई के जो पंख है उनमें चिपकाने लगे, ठीक है, मतलब टैगिंग करना स्टार्ट कर दिए। Anyone who would, uh, who found a tagged butterfly was asked to send the tag to doctor Urquhart. और किसी को भी, अगर कोई भी इंसान को ये टैग्ड बटरफ्लाई मिलता था, मतलब ऐसा बटरफ्लाई जिसके पंख में वो स्टिकर चिपका हुआ था, ऐसा बटरफ्लाई मिलता था, तो कहा गया था कि वो इंसान को क्या करना है, आप उस टैग को क्या कीजिए, डॉक्टर यूकार्ट तक भेज दीजिए, ताकि उनको पता चले कि वो बटरफ्लाई इस जगह में मिला है, मतलब वहाँ तक माइग्रेट किया था वो, ठीक है। फिर आगे देखिए, तो इसको सिर्फ समझ के छोड़ दीजिए, ऐसा नहीं कि एग्जाम में आपसे पूछेंगे कि बटरफ्लाई टैगिंग कैसे होता है, उतना नहीं, ठीक है। आप सिर्फ इतना याद रखिए कि बुक का नाम था, अ, the travels of monarch X. इस बुक का रोल कुछ हमने देखा यहाँ पे, और इस बुक के एंड में रीडर्स को बोला गया था कि आप क्या कीजिए, बटरफ्लाई टैगिंग कीजिए, इससे बटरफ्लाई माइग्रेशन का स्टडी करने में हेल्प मिलेगा। इस रिसर्च कौन कर रहे थे इसके ऊपर, तो डॉक्टर यूखार्ट, ये नाम याद रखिए, ठीक है, बस इतना ही। तो Ebright ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया, वो भी बटरफ्लाई टैगिंग करने लगे। अब आगे देखिए, अभी कौन से क्लास में है, क्लास टू में, ठीक है, सेकेंड ग्रेड का बात हो रहा है। अब आगे मूव करते हैं।
The butterfly collecting season around Reading, Reading याद आ रहा है कुछ? ये वही प्लेस है पेंसिल्वेनिया में जहाँ पे इनका पालन पोषण हुआ था। Last 6 weeks in late summer. तो रीडिंग जो प्लेस था यहाँ पे बटरफ्लाई को कैच करने का जो सीजन था वो सिर्फ 6 हफ्ता ही चलता था, ठीक है, वो भी लेट समर में। If you are going to chase them one by one you won't catch very many. अगर आप एक एक करके बटरफ्लाई कैच करेंगे तो बहुत ज़्यादा कैच नहीं कर पाएंगे। इसलिए Ebright ने क्या किया, बटरफ्लाई को रेज करना ही स्टार्ट कर दिया, वहाँ पे ग्रो करना ही स्टार्ट कर दिया, ठीक है, उनका पालन पोषण करने लग गए। उन्होंने क्या किया कि एक फीमेल मोनार्क बटरफ्लाई को कैच किया, फिर उसके अंडे ले लिए और अपने जो बेसमेंट था, जो नीचे का फ्लोर था, वहाँ पे उन्होंने पूरा बटरफ्लाई का लाइफ साइकिल को पू-, पूरा किया। मतलब एग से पहले कैटरपिलर होने दिया, फिर उसे प्यूपा, फिर उसे एडल्ट बटरफ्लाई, पूरा प्रोसेस होने लग गया वहाँ पे। उसके बाद then he would tag the butterfly wings and let them go. उसके बाद जब एडल्ट बटरफ्लाई हो जाता था तो उसके पंख में वो टैग चिपका देते थे और उसे छोड़ देते थे, ठीक है। समझ रहे हैं कि इस टॉपिक का मतलब, देखिए उनको क्या करना था, बटरफ्लाई के पंख में वो टैग चिपकाना था, है कि नहीं। तो चूंकि सीजन काफ़ी छोटा था तो वो एक एक करके बटरफ्लाई कैच करेंगे फिर चिपकाएंगे, तो बहुत कम नंबर ऑफ बटरफ्लाई वो कर, टैग कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए वो क्या करते हैं कि बटरफ्लाई खुद ही रेज करना स्टार्ट कर देते हैं अपने बेसमेंट में, ठीक है। अब उनके पास क्या हो गया, for several years his basement was home to thousands of monarch. उनके बेसमेंट में हज़ारों हज़ारों बटरफ्लाई वहाँ पे आ रहे थे। बटरफ्लाई का नाम क्या है, मोनार्क, ठीक है। In different stages of development, वो सभी बटरफ्लाई अलग अलग स्टेजेस में थे, कोई कैटरपिलर था, कोई प्यूपा था, कोई एग था, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उन्होंने बटरफ्लाई को रेस किया और सबको टैग किया। उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे उनका क्या हुआ कि इंटरेस्ट इसमें ख़त्म होने लगा। Eventually I began to lose interest in tagging butterfly, ठीक है। क्यों क्यों उनका इंटरेस्ट खत्म होने लगा टैगिंग करने में? सबसे पहले तो ये काफ़ी टेडियस, थका देने वाला काम था बटरफ्लाई के पंख में स्टिकर चिपकाना। And there is not much feedback. और दूसरा रीज़न ये भी था कि ज़्यादा फीडबैक नहीं मिलता था टैगिंग से, ठीक है। बटरफ्लाई को छोड़ तो दिए, वो उड़ के कहाँ गया गया, कोई इंसान को मिला भी वो बटरफ्लाई तो वो समझ नहीं पाया कि वो स्टिकर किस लिए चिपका हुआ है, वो रिटर्न नहीं किया, ठीक है, ऐसे करके। तो ये दो रीज़न से उनका बटरफ्लाई टैगिंग में इंटरेस्ट खत्म होने लगा। In all the time I did it he laughed. और वो इंटरव्यू देते हुए बोले कि जितने भी टाइम मैंने बटरफ्लाई, बटरफ्लाई टैगिंग किया उसमें से सिर्फ दो ही बटरफ्लाई को रिकैप्चर किया गया। देखिए उन्होंने हज़ारों बटरफ्लाई को टैग किया होगा, उसमें से सिर्फ दो ही बटरफ्लाई को किसी ने कैच किया और बताया कि ये यहाँ पे मिला, ठीक है। और कैच भी किया कितनी दूरी पे, not more than 75 miles from where I live, जहाँ पे वो रहते थे सिर्फ 75 मील के दूरी पे ही वो बटरफ्लाई मिल गया। तो ज़्यादा फ़ायदा हुआ नहीं बटरफ्लाई टैगिंग से। स्टडी करना था कि ये कहाँ कहाँ माइग्रेट करता है बटरफ्लाई, बहुत दूर जाके कहीं मिलता तब ना अच्छे से पता चलता, लेकिन घर के आसपास ही मिल गया तो ज़्यादा फ्रूटफुल रहा नहीं उनके लिए ये एक्सपीरियंस, ठीक है। फिर आगे क्या होता है, अब सीधा जिक्र किया हुआ है सेवेंथ क्लास से, ठीक है, टू के बाद सीधा सेवेंथ पे आ गए हैं। Then in the seventh grade he got a hint of what real science is when he entered the county science fair and lost. तो सेवेंथ क्लास में उन्हें पता चला कि रियल साइंस होता क्या है। कब? जब वो एक काउंटी मतलब रीजनल साइंस फेयर में वहाँ, जैसे हम लोग का इंडिया में क्या है, स्टेट, स्टेट के अंदर डिस्ट्रिक्ट होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोई टूर्नामेंट होता है, वैसे ही वहाँ पे काउंटी मतलब रीजनल लेवल पे एक साइंस फेयर हुआ था जहाँ पे लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे और अपना अपना एक्सपेरिमेंट दिखा रहे थे। तो Richard Ebright ने भी इस साइंस फेयर में पार्टिसिपेट किया, काउंटी साइंस फेयर में, और उसमें हार गए। तो हारने के बाद उन्हें पता चला कि असली मायने में साइंस होता क्या है। एग्जैक्टली हुआ क्या देखिए। It was really a sad feeling to sit there and not get anything while everybody else had won something. और ये काफ़ी दुख वाला एक्सपीरियंस था कि जब आप वहाँ पे बैठे हो और आपको कुछ प्राइज़ ना मिले, जबकि हर किसी को कुछ ना कुछ मिल रहा था। Ebright ऐसा बोलते हैं। His entry with slides of frog tissues which he showed under a microscope. उन्होंने इस साइंस फेयर में कैसे पार्टिसिपेट किया था, तो वो दिखा रहे थे फ्रॉग टिश्यू, फ्रॉग का जो कुछ सेल्स उन्होंने टिश्यू ले लिया और उसको स्लाइड्स में रख के माइक्रोस्कोप के अंदर शो कर रहे थे। उन्होंने ये चीज़ किया था इस फेयर में, ठीक है, जिसके लिए उन्हें कोई भी प्राइज़ नहीं मिला, वो हार गए। तब उन्हें पता चला, ही रियलाइज्ड कि जो विनर्स थे जिन्होंने कुछ जीता, वो लोग क्या किए थे, had tried to do real experiment, वो लोग कुछ एक्सपेरिमेंट करके दिखाने की कोशिश किए थे, not simply make a neat display. आपको सिर्फ चमचमाता हुआ सजा के कुछ दिखा देना ये साइंस नहीं होता है। साइंस का मतलब आपको कुछ करके दिखाना होता है, ठीक है, सिर्फ दिखाने से नहीं होगा, आपको करना पड़ेगा। तो ये होता है रियल साइंस। ये चीज़ उन्हें पता चला सेवेंथ ग्रेड में, ठीक है। उन्होंने क्या था, क्या किया था, सिर्फ फ्रॉग टिश्यू को स्लाइड पे रख के, शीशे पे रख के माइक्रोस्कोप के अंदर दिखा दिया था। तो इसके इसीलिए उन्हें कुछ नहीं मिला, क्योंकि उन्होंने कुछ किया नहीं। जबकि जो विनर्स लोग थे उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट करके दिखाया था, इसलिए उन्हें कुछ प्राइज़ मिला था, ठीक है। तो जितना अंडरलाइन किया है वो बात ध्यान रखिएगा। Seventh grade, real science, lost, real experiment करेंगे तो प्राइज मतलब तो प्राइज मिलता है, वही रियल साइंस है, सिर्फ दिखाने से नहीं होगा, ठीक है। विजुअली अट्रैक्टिव बना के चमचमा के कुछ दिखा दिए तो नहीं मिलेगा कुछ। तो इस एक्सपीरियंस के बाद जब वो हारे तो उन्हें बुरा फील हुआ। तो इससे पता चला कि उन्हें, उनके अंदर एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट था, ठीक है, कंपटीशन करना चाहते थे, वो सबसे आगे निकलना चाहते थे। That drives Richard Ebright was appearing. तो ये चीज़ उनके बिहेवियर में आना शुरू हो गया कि वो कॉम्पिटिटिव थे, सबसे आगे निकलना चाहते थे। I knew that for the next year's fair I would have to do a real experiment, he said. Richard Ebright समझ चुके थे कि अगले साल वो फिर से इस फेयर में पार्टिसिपेट करेंगे और इस बार वो कुछ रियल एक्सपेरिमेंट करके दिखाएंगे।
The subject I knew most about was the insect work I had been doing in the past several year. और मुझे सिर्फ एक ही सब्जेक्ट के बारे में काफ़ी डिटेल में नॉलेज था, वो था इंसेक्ट के बारे में, खासकर से बटरफ्लाई के बारे में, ठीक है। तो वो सोचे कि कुछ बटरफ्लाई के ऊपर ही करके दिखाना ठीक रहेगा, इसलिए वो क्या करते हैं, वो एक लेटर लिखते हैं to doctor Urquhart for ideas, idea के लिए। डॉक्टर यूखार्ट याद है ना, वही बुक के राइटर। यहाँ पे जो बुक था the travel of monarch X, यहीं पे तो जिक्र हुआ था इनका, डॉक्टर फ्रेडरिक ए यूखार्ट। तो इन्हीं को वो दोबारा वो चिट्ठी लिखते हैं किस चीज़ के लिए, फॉर आइडिया, आइडिया के लिए। वो उनसे आइडिया मांगते हैं कि बताइए हम क्या करके दिखा सकते हैं। और and back came a stack of suggestions for experiment, और उन्होंने कई सारे सजेशन दे दिए कि तुम ये सब ये सब एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। Those kept Ebright busy all through high school and led prize projects in county and international science fair. तो इतने सारे वो आइडिया दे दिए थे कि पूरा हाई स्कूल तक, हाई स्कूल बोलने का मतलब अमेरिका में नाइन से क्लास ट्वेल्व तक, क्लास नाइन से ट्वेल्व को हाई स्कूल बोलते हैं, ठीक है। तो पूरे ये चार साल तक वो बिजी रहे इन एक्सपेरिमेंट्स को लेके, और कई सारे एक्सपेरिमेंट करके उन्होंने ये काउंटी साइंस फेयर में दिखाया, ठीक है। और उनके लिए कई सारे इन्हें प्राइज़ भी मिला, काउंटी साइंस फेयर में भी और इंटरनेशनल साइंस फेयर में भी, दोनों में प्राइज़ मिला। तो आगे देखते हैं कौन से कौन से एक्सपेरिमेंट उन्होंने किए। देखिए सेवन क्लास हो गया था, अब आ जाइए क्लास एट पे। For his eight grade project उन्होंने क्या डिसाइड किया, Ebright tried to find the cause of a viral disease that kills nearly all monarch caterpillar. वो देखते थे कि जो मोनार्क कैटरपिलर होते हैं ना, इनको कोई बीमारी लग जाता है, वायरल डिजीज़, और इस वजह से ये कई सारे मर जाते हैं, ठीक है। तो एब्राइट कोशिश की कि चलो इस बार प्रोजेक्ट में यही चीज़ करके दिखाते हैं, यही कॉज पता करते हैं कि कौन से बीमारी के कारण मरते हैं, क्यों मरते हैं हर कुछ साल बाद, ठीक है। तो Ebright thought the disease might be carried by a beetle. Ebright ने सोचा कि कोई बीटल एक कीड़ा होता है, उसके वो इस बीमारी को कैरी करता है, और जब उसके कॉन्टैक्ट में ये कैटरपिलर आते हैं तो ये मर जाते हैं, बीमारी फैलता है। तो he tried raising caterpillars in the presence of beetle. तो उन्होंने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया कि वो कैटरपिलर को रेज किए बीटल्स के प्रेजेंस में, दोनों को साथ में रख के इसको ग्रो किए, ठीक है। I didn't get any real result he said. तो उनको कोई रिजल्ट मिला नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि इनसे बीमारी इसमें फैला और ये मर गए, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। But I went ahead and showed that I had tried the experiment, लेकिन वो यही इसी चीज़ को फेयर में शो किए, and this time I won, और इसी चीज़, यही चीज़ दिखाने के लिए उन्हें प्राइज़ मिला। बातें कहना ही समझ रहे हैं कि देखिए उन्हें रिजल्ट नहीं मिला, मतलब वो जो सोचे थे कि बीटल से ये बीमारी फैलता है, लेकिन एक्सपेरिमेंट करके पता चला कि बीटल से बीमारी नहीं फैलता है, ठीक है। वो यही चीज़ वो शो कर दिए और इसी के लिए उन्हें प्राइज़ मिला, क्योंकि उन्होंने इस बार एक रियल एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। तो ये लाइन से पता चलता है कि उनमें और भी दो क्वालिटी है, वो है प्रिजर्वेरेंस, चीज़ों को बार बार ट्राई करना, जल्दी हार नहीं मान लेना, डिटर्मिनेशन, ये दो चीज़ उनमें है, ठीक है। ये याद, याद रखिएगा, एग्जाम में यही लाइन दे देंगे और पूछेंगे कौन से दो क्वालिटी है उनमें, तो ये दो लिखना पड़ेगा आपको।
क्लास एट का कहानी खत्म। अब आ जाइए आगे नेक्स्ट ईयर यानी क्लास नाइन में, हाई स्कूल के पहले ईयर में, his science fair project was testing the theory that viceroy butterfly copy monarch. इस बार उन्होंने ये प्रोजेक्ट चुना कि जो वाइसरॉय बटरफ्लाई होते हैं, यहाँ पे दो टाइप का बटरफ्लाई का जिक्र है, एक है वाइसरॉय और दूसरा है मोनार्क। तो ये एक थ्योरी चला आ रहा है बहुत दिनों से कि जो वाइसरॉय बटरफ्लाई होते हैं ना, ये मोनार्क बटरफ्लाई को कॉपी करते हैं, इनके जैसा बनने का कोशिश करते हैं डिज़ाइन में भी और बिहेवियर में भी। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि the theory was that viceroy look like monarch. Viceroy जो बटरफ्लाई होते हैं वो मोनार्क की तरह दिखना चाहते हैं, दिखते हैं। क्यों? Because monarch don't taste good to bird. Monarch जो है बर्ड को पसंद नहीं है, बर्ड इसको खाते नहीं है, ठीक है। बर्ड किसको खाते हैं? वाइसरॉय को। इसलिए वाइसरॉय बटरफ्लाई चाहते हैं कि वो मोनार्क जैसे दिखेंगे तो बर्ड इनको भी नहीं खाएंगे, ठीक है। ये थ्योरी चल रहा रहा था। Viceroys on the other hand do taste good to bird, वही बोला गया वाइसरॉय बर्ड को काफ़ी पसंद है, तो बर्ड वाइसरॉय को खाते हैं, मोनार्क को नहीं। तो इसलिए the more they look like monarch, जितना ज़्यादा ये मोनार्क की तरह दिखेंगे उतना ही कम चांस रहेगा कि ये बर्ड का डिनर बने, ठीक है। तो इसी चीज़ को वो अब Richard Ebright टेस्ट करने वाले थे कि कहाँ तक ये थ्योरी सही है या फिर गलत है। Ebright's project was to see whether in fact bird would eat monarch. तो उन्होंने ऐसा प्रोजेक्ट लिया कि देखना चाहते थे कि क्या बर्ड्स मोनार्क को खाते हैं कि नहीं। और ये पिक्चर देख सकते हैं आप यहाँ पे, आ, ऊपर वाला जो है वो मोनार्क का पिक्चर है और ये नीचे वाला वाइसरॉय का पिक्चर है, ठीक है। आगे देखिए, तो वो टेस्ट किए कि बर्ड मोनार्क को खाते हैं कि नहीं। थ्योरी क्या बोला, थ्योरी क्या बोलता है कि बर्ड को मोनार्क पसंद नहीं होते, ये नहीं खाएंगे। तो वो क्या करते हैं, एक ऐसा बर्ड चुनते हैं जिसका नाम था स्टारलिंग, ठीक है। वो देखिए कि स्टारलिंग जो है वो कोई भी ऑर्डिनरी बर्ड फूड नहीं खा रहा है, नॉर्मल इंसेक्ट वगैरह नहीं खा रहा है, वो सिर्फ क्या खा रहा है, वो उसको जितना मोनार्क दे दो वो उतना खा लेना है। Ebright said later research by other people show that viceroy probably do copy the monarch. देखिए यहाँ पे चीज़ों को समझिएगा। थ्योरी क्या चल रहा था कि वाइसरॉय मोनार्क को कॉपी करते हैं, रीजन हमने समझ लिया, ठीक है। इसी चीज़ को एब्राइट टेस्ट किए एक बटरफ्लाई से, सॉरी एक बर्ड से। ये बर्ड जो है ना, थ्योरी क्या बोलता है कि बर्ड मोनार्क को नहीं खाते, लेकिन स्टारलिंग एक ऐसा बर्ड था जो मोनार्क को खाने लग गया था, सिर्फ इसको सिर्फ मोनार्क ही चाहिए खाने में, ठीक है। तो इससे तो ये थ्योरी गलत साबित हो गया। लेकिन खैर आगे चल के जो रिसर्च हुआ उसमें पता चला कि वाइसरॉय कॉपी तो करते हैं मोनार्क का, लेकिन इस रीज़न से नहीं, किसी और रीज़न से करते होंगे कॉपी, ठीक है। तो ये इतना ही एक्सपेरिमेंट करने के लिए this project was placed first in the zoology division. Zoology division में उन्हें पहला प्राइज मिला और ओवरऑल काउंटी साइंस फेयर में उन्हें थर्ड प्रोजेक्ट मिला, सॉरी थर्ड प्राइज मिला, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट था उनका ये भी, समझे कि नहीं आप? चलिए आगे मूव करते हैं।
अब ये सब उतना डिटेल में नहीं पूछेंगे आपसे कि आ, वो क्या एक्सपेरिमेंट किए स्टार्लिंग के बारे में, ये सब कुछ नहीं पूछेंगे एग्जाम में। आपको बस इतना याद रखना है कि उनका एक्सपेरिमेंट क्या था और क्या प्राइज मिला, ठीक है, बस। आगे मूव करते हैं। अब आ जाइए टेंथ ग्रेड में। In his second year in high school, high school कहाँ से कहाँ तक चलता है, तो क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक। नाइन हो गया फर्स्ट ईयर और टेन हो गया सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर हो जाएगा इलेवन और ये फोर्थ ईयर हो जाएगा। तो सेकेंड ईयर मतलब टेंथ ग्रेड, ठीक है। Richard Ebright began the research that led to his discovery of an unknown insect hormone. Indirectly, it also led to his new theory on the life of cells. Tenth grade से उन्होंने शुरू कर दिया इस रिसर्च के ऊपर काम करना, एक नए हार्मोन के ऊपर, और इसी हार्मोन का वजह से उनका जो नया थ्योरी था सेल्स के ऊपर वो डेवलप हो पाया था। वही थ्योरी याद है वो कौन सा थ्योरी था? चैप्टर के स्टार्टिंग में हम देखे थे कि सिर्फ बाईस साल की उम्र में आ, ये रिचर्ड एब्राइट और उनका एक रूममेट दोनों मिलकर एक ऐसा थ्योरी लिखे थे सेल के बारे में कि इस साइंटिफिक जर्नल में छप गया था। तो अब उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। इसका स्टार्टिंग कहाँ से हुआ था? क्लास टेन में से हुआ था। सबसे पहले उन्होंने एक हार्मोन डिस्कवर किया, ठीक है, और उसके बाद सेल्स का वर्किंग डिस्कवर किया। इसको समझते हैं कैसे हुआ ये। लिखा है वो इस क्वेश्चन का आंसर ढूँढने निकले। वो आंसर क्या, क्वेश्चन क्या था? What was the, what is the purpose of twelve tiny gold spots on the monarch pupa? Monarch pupa आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। इसमें आप देखेंगे गोल्ड स्पॉट्स है, ठीक है, सोने के कलर का कुछ कुछ डॉट है वहाँ पे। तो छोटे छोटे जो डॉट्स है इसका पर्पस क्या है, वो ये सोचने, वो इसका जवाब ढूँढने लगे, ठीक है, कि ये छोटे छोटे डॉट किस काम के हैं। Everyone assume the spots were just ornamental, Ebright said. Ebright बोलते हैं कि हर कोई अभी तक यही समझ रहे थे कि ये जो गोल्डन स्पॉट्स है ये सिर्फ ऑर्नामेंटल है, सजावट के लिए गोल्डन स्पॉट्स है। नंबर्स में कितने होते हैं? बारह, ठीक है। But doctor Urquhart didn't believe it, लेकिन डॉक्टर यूखार्ट इस चीज़ से एग्री नहीं कर रहे थे। बोले कि नहीं, ये इनका कुछ तो काम होगा, क्या काम है वो बात डॉक्टर यूखार्ट को भी नहीं मालूम था। तो एब्राइट इसी का पता लगाने लग गए कि ये जो गोल्डन स्पॉट्स है इसका काम क्या है। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम में इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है कि डॉक्टर यूखार्ट का, डॉक्टर यूखार्ट जो इस बात से एग्री नहीं किए कि ये सिर्फ ऑर्नामेंटल है, इससे क्या पता चलता है डॉक्टर यूखार्ट के बारे में। तो पहला तो ये क्वेश्चन करते थे एजम्पशंस। आप सिर्फ कोई भी चीज़ मान लेंगे और मानने, मानने से साइंस नहीं चलता है, साइंस को चाहिए प्रूफ, एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो एजम्पशंस को वो क्वेश्चन करते थे, ये क्वालिटी था उनमें डॉक्टर यूखार्ट में। इसके साथ साथ willing to investigate alternate explanation, कोई एक्सप्लेनेशन है अगर उसका दूसरा पहलू भी हो सकता है तो उसको भी समझने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए रेडी थे डॉक्टर यूखार्ट। ये सब काफ़ी अच्छा इसेंशियल क्वालिटी है साइंटिस्ट लोगों में, ठीक है। चलिए, तो ये दो पॉइंट याद रखिएगा। आगे बता देंगे कहाँ से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर तैयार करना है। कुछ क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में भी डिस्कस करेंगे, अभी आप समझते चलिए। टू फाइंड द आंसर, इस सवाल का जवाब ढूँढने के लिए कि ये गोल्ड स्पॉट्स का काम क्या है, Uh, Ebright and another excellent science student first had to build a device that showed that the spots were producing a hormone necessary for the butterfly's full development. तो इस सवाल का आंसर करने के लिए एब्राइट और उनके एक और साइंस स्टूडेंट थे, उन दोनों ने पहले एक डिवाइस बनाया, ठीक है, और ये डिवाइस से पता चला कि ये जो स्पॉट्स थे, गोल्डन स्पॉट्स, ये एक ऐसा हार्मोन प्रोड्यूस कर रहे थे, इस हार्मोन का वजह से ही बटरफ्लाई का फुल डेवलपमेंट, पूरा शरीर का डेवलपमेंट होता है। अगर ये हार्मोन नहीं रहेगा तो बटरफ्लाई पूरा ग्रो नहीं हो पाएगा। तो काफ़ी एक अच्छा अचीवमेंट मिला ये भी, ये जानकारी। अभी तक तो सिर्फ लोग सोच रहे थे ये सिर्फ सजावट का चीज़ है, लेकिन इन्होंने ये चीज़ बता दिया एब्राइट ने कि ये सजावट का चीज़ नहीं है, बल्कि ये हार्मोन बनाते हैं, ऐसा हार्मोन बनाते हैं जिससे कि बटरफ्लाई का फुल डेवलपमेंट होता है, ठीक है। फिर आगे, this project won Ebright first place in the county fair. तो काउंटी फेयर में उन्हें इस बार पहला प्लेस, पहला प्राइज मिला, फर्स्ट प्राइज। और ये प्रोजेक्ट इतना अच्छा था कि उन्हें एंट्री मिल गया international science and engineering fair, इसमें भी पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है। और वहाँ पे इसी प्रोजेक्ट को उन्हें, इसी प्रोजेक्ट के लिए उन्हें थर्ड प्राइज प्लेस मिला जूलॉजी डिवीजन में, ठीक है। He also got a chance to work during the, uh, summer at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. Summer vacation में उन्हें यहाँ पे काम करने का मौका मिला। कहाँ पे काम करने का मौका मिला, इतना डेटा मत याद रख करिए, ठीक है, क्योंकि आप इतना चीज़ याद नहीं कर पाएंगे और ये आता भी नहीं है। बस आप इतना रखिए कि एक आर्मी लेबोरेटरी में उन्हें काम करने का मौका मिला, ठीक है। जो उन्होंने हार्मोन डिस्कवर किया था, पहला चीज़ इन्हें फर्स्ट प्राइज मिला काउंटी साइंस फेयर में, इंटरनेशनल फेयर में उन्हें एंट्री मिला और समर वेकेशन में आर्मी लेबोरेटरी में काम करने का मौका मिला। समझे यहाँ तक? चलिए अब आ जाइए हाई स्कूल जूनियर में। हाई स्कूल समझ रहे थे नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक। तो हाई स्कूल जूनियर जो क्लास इलेवेंथ होता है ना, इसको बोलते हैं हाई स्कूल जूनियर, और ट्वेल्थ को क्या बोलेंगे? हाई स्कूल सीनियर या फिर सिंपली सीनियर ईयर, ठीक है। क्लास इलेवेंथ में Richard Ebright continued his advanced experiment on the monarch pupa. वो एक्सपेरिमेंट और किए। That year his project won first place in the international science fair. और इस बार उन्हें कुछ किए होंगे एक्सपेरिमेंट, उसके लिए उन्हें इंटरनेशनल फेयर में भी फर्स्ट प्राइज मिला, ठीक है। और उन्हें एक और चांस दिया गया कि आप इस बार भी समर वेकेशन में वही आर्मी लेबोरेटरी, इस लेबोरेटरी में काम कर सकते हैं, ठीक है, दूसरे साल भी। इन हिज सीनियर ईयर, अब आप पहुंच गए हैं क्लास ट्वेल्व में, वो एक स्टेप और आगे जाते हैं, क्या करते हैं, He grew cells from the monarch's wing in a culture and showed that the cells would divide and develop into normal butterfly wing scales only if they were fed the hormone from the gold spots. वो क्या करते हैं कि बटरफ्लाई का पंख से, मोनार्क बटरफ्लाई का पंख से कुछ सेल्स निकाल लेते हैं, ठीक है, और इसको एक कल्चर में, एक आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट में, अ, उस सेल्स को ये हार्मोन देते हैं, ठीक है, ये हार्मोन देते हैं। ये हार्मोन देने से ही ये सेल्स जो है बड़े हो के पूरा पंख में डेवलप हो जाता है। ये चीज़ उन्हें पता चला। अगर ये हार्मोन नहीं दिया जा रहा था तो वो सेल्स मर जाते थे। तो ये काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट उन्होंने फिर से कर दिखाया।
That project won first place in zoology at the international fair. फिर से उन्हें पहला प्राइज मिला जूलॉजी में। He spent the summer after graduation. Graduation मतलब ग्रेजुएशन दो चीज़ होता है, क्या तो आप स्कूल से पास आउट होकर निकले मतलब ट्वेल्थ पास, या फिर आप कॉलेज से पास आउट होकर निकले तो भी ग्रेजुएशन कहलाएगा। तो यहाँ पे जो ग्रेजुएशन कहा गया है वो, वो कहा गया है क्लास ट्वेल्व पास। जब वो क्लास ट्वेल्व पास कर गए तो, uh, doing further work at the army laboratory. अच्छा, ग्रेजुएशन के बाद जो समर का मैन, समर का सीजन था वो और भी काम किए उसी आर्मी लेबोरेटरी में, ठीक है, आर्मी लेबोरेटरी में। And at the laboratory of the US department of agriculture, यहाँ पे भी काम किए, ठीक है। अच्छा बात है, लेकिन याद नहीं करना है अभी, जितना अंडरलाइन किए हैं उतना ही चीज़ दिमाग में रखे तो बहुत है। अब आगे क्या होता है, क्लास ट्वेल्व तो पास कर गए, अब जाएंगे कॉलेज में। The following summer after his freshman year at Harvard University, Ebright went back to the laboratory of the Department of Agriculture and did more work on the hormone from the gold spots. तो आफ्टर his freshman year, ठीक है, फ्रेशमैन ईयर मतलब first year of college. US में जो कॉलेज होता है वो चार साल का होता है, ठीक है, एक दो तीन चार। जो पहला साल होता है उसको बोलते हैं फ्रेशमैन ईयर, ठीक है। दूसरे साल को सोफोमोर ईयर और तीसरे को जूनियर ईयर कहते हैं, चौथे को सीनियर ईयर, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर के बाद वो कौन से, वो, आ, उनका यूनिवर्सिटी का नाम क्या था, तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने के बाद एब्राइट वापस से, आ, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के लेबोरेटरी में जाते हैं और वहाँ पे उस हार्मोन के ऊपर, वही हार्मोन जो गोल्ड स्पॉट से निकलता है प्यूपा के, उस हार्मोन पे और भी काम करते हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं, लेबोरेटरी के सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल करने के बाद he was able to identify the hormones chemical structure. बहुत सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करके उन्हें पता चलता है उस हार्मोन का केमिकल स्ट्रक्चर कि कौन सा कौन सा केमिकल से ये बना हुआ है, स्ट्रक्चर कैसा है उसका। तो ये भी काफ़ी बड़ा अचीवमेंट था फर्स्ट ईयर में, ठीक है। फिर a year and half later, डेढ़ साल बाद जब वो जूनियर ईयर में थे, मतलब थर्ड ईयर ऑफ कॉलेज में थे, Ebright got the idea for his new theory about the cell life. Hormone का तो उन्होंने सारा काम कर लिया और इसी से उन्हें आइडिया मिला कि सेल का ज़िंदगी मतलब कैसे चलता है, कैसे सेल ग्रो करते हैं, कैसे फंक्शन करते हैं। ये आइडिया उन्हें आया कब, देखिए, it came while he was looking at the x-ray photo of the chemical structure of hormone. उस हार्मोन का जो केमिकल स्ट्रक्चर है उसका एक्सरे फोटो जब देख रहे थे तब उन्हें ये आइडिया आया कि कहीं ना कहीं इसी तरीके से कोई भी सेल काम भी करता है। When he saw those photos, Ebright didn't shout Eureka or even I have got it. But he believed that even, uh, he believed that along with his findings about insect hormones, the photos gave him the answer to one of biology puzzle. ये वाला आराम से पढ़ते हैं, देखिए बहुत लंबा लंबा सेंटेंस है। जैसे ही उन्होंने ये फोटोज देखा, एक्सरे फोटोज उस हार्मोन का, ठीक है, तो उन्हें तो आइडिया मिल गया कि, अ, सेल लाइफ कहीं ना कहीं कुछ इसी तरीके से काम करते होंगे। तो ऐसा नहीं कि ये तो काफ़ी बड़ा अचीवमेंट था, इतना बड़ा अचीवमेंट होने के बावजूद भी वो जोश में आके यूरेका मतलब ये वो ऐसा चिल्लाने नहीं लगे, ठीक है।
बल्कि वो बिलीव करते थे कि कहीं ना कहीं इस फाइंडिंग्स के बाद इंसेक्ट हार्मोन के बारे में तो पता चल ही रहा है, ये फोटोज़ जो थे एक्सरे फोटो, ये बायोलॉजी के सबसे बड़े पजल का भी आंसर कहीं ना कहीं दे रहे थे। वो पजल ये था कि सेल कैसे रीड करते हैं द ब्लूप्रिंट ऑफ डीएनए। कुछ याद आ रहा है? इसको हम आपको रिप्रोडक्शन चैप्टर में भी पढ़ाए हैं साइंस में, अगर आपने नहीं पढ़ा है अभी तक तो जरूर एक बार वीडियो देखिएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। हम बताए थे वहाँ पे कि सेल, सेल का अंदर न्यूक्लियस और न्यूक्लियस का अंदर क्रोमोसोम्स और उसके अंदर डीएनए होता है। यही डीएनए जो है वो ब्लूप्रिंट होते हैं लाइफ के। ब्लूप्रिंट मतलब इसी डीएनए में ये मैसेज होता है कि हमारा शरीर का डिज़ाइन कैसा होना है, दो हाथ दो पैर ऐसा स्ट्रक्चर होना है, ठीक है, आ, लीवर होना है कहाँ पे, किडनी होना है कहाँ पे, सारा इन्फॉर्मेशन जो होता है वो इसी डीएनए में होता है। तो जो सेल है वो इस इंफॉर्मेशन को रीड कैसे करता है, समझता कैसे है, कहीं ना कहीं उन्हें इस जानकारी, ये जानकारी मिल रहा था वो एक्सरे फोटो देखने का बाद, ठीक है। यहाँ पे आगे डीएनए के बारे में कुछ बताया हुआ है कि डीएनए, आ, एक सब्सटेंस है, न्यूक्लियस में पाया जाता है किसी भी सेल के, और ये हेरिडिटी कंट्रोल करता है, ठीक है, हमारा गुण कंट्रोल करता है। It determines the form and function of cell. Cell कैसा बनेगा, क्या काम करेगा, सेल मतलब सेल और टिश्यू फिर ऑर्गन, ये सब, ठीक है। तो does DNA is the blueprint for life. DNA मतलब एक ऐसा चीज़ है जिसमें लाइफ का सारा जानकारी है यहाँ पे कि आप कैसा आपका बॉडी स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। तो ये सब बात तो काम का बात नहीं है, ये साइंस हम नहीं पढ़ रहे हैं, इंग्लिश पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो उतना इस पर मत जाइए, आप सिर्फ इतना स्पेस इतना ही समझ रही है कि जो थ्योरी वो सेल लाइफ के बारे में देना चाह रहे थे वो थ्योरी क्या था कि सेल कैसे रीड करते हैं डीएनए को, यही मेन थ्योरी है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए, ऐसे वर्ड जो दो वर्ड को मिला के बन रहे हैं, ब्लू और प्रिंट, अगर इंडिविजुअली देखें तो मीनिंग अलग है। ब्लू मतलब ब्लू कलर हो गया, प्रिंट मतलब किसी चीज़ को छपा हुआ चीज़, ठीक है, अलग अलग मीनिंग है, लेकिन दोनों को मिलाते हैं ब्लू प्रिंट तो एक अलग ही वर्ड बन जाता है, इसको बोलते हैं कंपाउंड वर्ड, ठीक है। कई बार आता है ये एग्जाम में, ये पैसेज देंगे, बोलेंगे इसमें कौन सा कौन सा कंपाउंड वर्ड है ढूंढ के लिखिए, तो ब्लू प्रिंट एक है कंपाउंड वर्ड, ठीक है। आगे मूव करते हैं। Ebright and his college roommate, जिनका नाम था जेम्स आर वॉग, समझ रहे हैं, यही चीज़ स्टार्टिंग में लिखा था कि 22 साल की उम्र में वो और उनके एक रूममेट, तो रूममेट का नाम यहाँ पता चल रहा है जेम्स आर वॉग, ठीक है। Worked all that night drawing pictures and constructing plastic models of molecules to show how it could happen. वो सारी रात काम करते रहे कि पिक्चर बनाते रहे, प्लास्टिक मॉडल बनाते रहे कि कैसे ये काम करता है, सेल कैसे, अ, डीएनए को रीड करते हैं, ठीक है। Together they later wrote the paper that explain the theory. फिर बाद में दोनों मिल के ये थ्योरी लिखा, लिखे कि, अ, इस थ्योरी को एक्सप्लेन किए कि कौन सा थ्योरी, कि हाउ सेल्स रीड डीएनए। और यही थ्योरी जाके वो साइंटिफिक जर्नल में छपा था, जो प्रोसीडिंग्स करके कुछ नाम था उसमें छपा था। समझे कि नहीं, कुछ रिलेट कर पा रहे हैं आप स्टार्टिंग से। फिर यहाँ पे भी आप एक दो वर्ड देखिए, रूम और मेट, दोनों को मिला रूम मेट, एक कंपाउंड वर्ड है, ये भी ध्यान रखिएगा।
Surprising no one who knew him, Ebright graduated from Harvard with highest honours, second in his class of 1510। तो जो लोग उसे जानते थे उनके लिए तो कोई भी सरप्राइज नहीं था कि ये तो पढ़ाकू लड़का है, काफ़ी ब्राइट माइंड है, जरूर कहीं भी जाएगा टॉप करेगा, ठीक है। तो उसने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी हाईएस्ट ग्रेड के साथ पास किया। 1510 बच्चों के क्लास में वो सेकंड आए, ठीक है, काफ़ी बड़ा बात है ये। और वो भी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में जहाँ पे काली ब्राइट माइंड आपको मिलेगा, तो उसमें भी सेकंड आना काफ़ी बड़ा बात है। Ebright went on to become a graduate student researcher at Harvard Medical School. फिर आगे चल के वो यहाँ पे एक रिसर्चर के रूप में काम किए हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में। Then he began doing experiment to test his theory. फिर वो एक्सपेरिमेंट करने लगे अपने थ्योरी को टेस्ट करने का। थ्योरी कौन सा था? वही कि how cells read DNA, जो नया सेल थ्योरी था। वो ये ऐसा माना जा रहा था कि अगर ये थ्योरी सही साबित हुआ, मतलब जो थ्योरी इन्होंने दिया कि सेल्स कैसे डीएनए को रीड करते हैं, अगर ये थ्योरी सही साबित हुआ तो ये काफ़ी बड़ा स्टेप होगा लाइफ प्रोसेस को समझने का। लाइफ प्रोसेस से याद आ रहा है कुछ, हम आपको क्लास टेन में पढ़ा रखें साइंस में लाइफ प्रोसेस चैप्टर। अगर आपने, अगर आपका कोई भी चीज़ इस चैप्टर का कमज़ोर है, आप ज़रूर उस वीडियो को देखिए, आपका हर चीज़ मजबूत हो जाएगा, ठीक है, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा इस चैप्टर का, एक बार ज़रूर देखिएगा। आगे देखिए, तो बोले कि लाइफ प्रोसेस को समझने में काफ़ी हेल्प करेगा अगर उनका थ्योरी सही साबित हो गया तो। इसके साथ साथ कई सारे जो डिजीज़ है जैसे कि कैंसर हो गया और बाकी डिजीज़, उनको भी प्रिवेंट करने में हेल्प करेगा ये थ्योरी, ठीक है। तो काफ़ी काम का थ्योरी था। तो ये इतना चीज़, इत-, इतना बड़ा बड़ा जो सॉल्यूशन मिल रहा है, तो ये इसीलिए पॉसिबल हो पा रहा है जस्ट because Ebright's scientific curiosity. अब आते हैं मेन इंग्लिश पे, जो चैप्टर का मेन थीम है वो समझिए। तो इतना बड़ा अचीवमेंट हो और इतना बड़ा सॉल्यूशन मिल रहा है समाज को, सोसाइटी को, वो बस इसलिए हो रहा है कि एब्राइट के अंदर एक साइंटिफिक curiosity था, ठीक है, चीज़ों को जानने का। His high school research into the purpose of spots of a monarch on a monarch pupa eventually led him to his theory about cell life. वो हाई स्कूल में, मतलब क्लास 9-10 में रिसर्च किए थे इसी के ऊपर ना कि प्यूपा के ऊपर जो गोल्डन स्पॉट्स होता है उसका पर्पस क्या है, काम क्या है। तो तब उन्हें पता चला कि ये हार्मोन प्रोड्यूस करता है। फिर आगे वो और रिसर्च किए, तब उन्हें इस, अ, नया थ्योरी जो सेल कैसे डीएनए को रीड करते हैं उसके बारे में पता चला। तो एक छोटा सा curiosity देखिए कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया और उसका कितना बड़ा इम्प्लीकेशन है। Richard Ebright had, has been interested in science since he first began collecting butterfly, but not so deeply that he hasn't time for other interest. हमें इत-, स्टोरी पढ़ के इतना तो समझ में आ गया कि उनका साइंस में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था स्टार्टिंग से ही, जब वो बटरफ्लाई कलेक्ट करना स्टार्ट किए थे। लेकिन वो साइंस में इतना ज़्यादा भी इंटरेस्टेड नहीं थे कि वो बाकी चीज़ के लिए टाइम ना निकाल पाए। एब्राइट जो थे वो ऑलराउंडर थे, ऑलराउंडर, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि एब्राइट कैसे ऑलराउंडर थे। तो देखिए, वो एक अच्छे साइंटिस्ट के साथ साथ एक चैंपियन डिबेटर भी थे, एक पब्लिक स्पीकर भी थे, एक गुड कैनोइस्ट भी थे, कैनोइस्ट जो कैनो चलाता है, ठीक है। और काफ़ी अच्छा सभी आउटडोर पर्सन मतलब आउटडोर एक्टिविटी में काफ़ी अच्छे से पार्टिसिपेट करते थे। He is also an expert photographer, समझ गए, पर्टिकुलरली नेचर और साइंटिफिक एग्जिब साइंटिफिक चीज़ों के वो काफ़ी अच्छा फोटो खींचते हैं। तो इन सब चीज़ों से पता चलता है कि एब्राइट जो थे वो ऑलराउंडर थे। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कैसे वो ऑलराउंडर थे, एक्सप्लेन कीजिए, तो आपको यही सब गुण लिख देना है उनका, ठीक है। आगे मूव करते हैं। इन हाई स्कूल मतलब क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक, Richard Ebright was a straight A student, मतलब हर क्लास में वो टॉप ग्रेड आता था उनका, ठीक है। Because learning was easy he turned a lot of his energy towards the debating and Model United clubs. उनके लिए लर्निंग ईजी था, चीज़ों को समझना याद करना उनके लिए, क्योंकि उनका ब्राइट माइंड था ना, तो इस ये सब काम पढ़ाई लिखाई उनके लिए ईजी काम था, तो इसीलिए वो अपना ज़्यादातर एनर्जी कहाँ देते थे, ये दो क्लब में, एक तो हो गया डिबेटिंग क्लब और दूसरा मॉडल यूनाइटेड नेशन क्लब, यहाँ पे इन सब चीज़ों में पार्टिसिपेट करते थे। और he also found someone to admire, उनको एक इंसान काफ़ी पसंद भी था, वो इंसान थे रिचर्ड ए वीरर, ठीक है, उनके सोशल स्टडीज़ के टीचर थे ये, and adviser to both clubs, और इन्होंने ही एडवाइस किया था कि तुम ये दोनों क्लब में पार्टिसिपेट करो, ठीक है। Mister Wehrer was the perfect person for me then, वो तब कब, हाई स्कूल में क्लास नाइन से ट्वेल्व तक मेरे लिए परफेक्ट इंसान थे वो, इन्होंने ही मेरा माइंड खोला था नए आइडियाज़ के लिए, एब्राइट कहते हैं। Richard would always give that extra effort, Mister Wehrer said. Mister Wehrer भी कहते हैं कि रिचर्ड एक ऐसा स्टूडेंट था जो हमेशा एक्स्ट्रा एफर्ट करता था किसी भी काम को करने के लिए। What pleased me was here was this person who put in three or four hours at night doing debate research besides doing all his research with butterfly and his other insect. Mister Wehrer कहते हैं कि मुझे सबसे अच्छा बात रिचर्ड के बारे में ये लगता था, पहला बात तो ये हो गया कि वो एक्स्ट्रा एफर्ट देते थे हर काम में, और सबसे अच्छा बात मुझे ये लगता था कि वो एक ऐसा इंसान था जो रात को तीन से चार घंटे रिसर्च करके आया हुआ है डिबेट के लिए, ठीक है, और इसके बावजूद भी वो थका नहीं है, वो और भी घर में भी रिसर्च करता है बटरफ्लाई के ऊपर, बाकी इंसेक्ट के ऊपर, बहुत सारा एक्टिविटी में वो इंगेज है और सब में सेम डिटर्मिनेशन के साथ वो काम करता है। यही चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ऐसा मिस्टर वेरर कहते हैं रिचर्ड के बारे में, ठीक है। और क्या गुण था रिचर्ड में, तो रिचर्ड वाज कॉम्पिटिटिव। ये तो हमें पता चल गया था कि जब वो पहला जो काउंटी साइंस फेयर था उसमें जब हारे थे उन्हें काफ़ी बुरा फील हुआ था, तो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट उनमें था, वो जीतना चाहते थे, but not in a bad sense, किसी को हराने के लिए नहीं जीतना था, जीतना था उन्हें। ही एक्सप्लेन्ड, मिस्टर वेरर एक्सप्लेन करते हैं कि Richard wasn't interested in winning for विनिंग सेक और winning to get a prize. वो इसलिए नहीं जीतना चाहते थे कि बस जीतना है उन्हें, सबसे अच्छा बनना है, एक प्राइज जीतना है, इसलिए उन-, उन्हें वो जीतना नहीं चाहते थे। Rather he was winning because he wanted to do the best job he could. वो इसलिए जीतना चाहते थे कि वो जो भी काम कर रहे थे वो सब उसमें सबसे अच्छा करे, वो खुद पे खुद को इम्प्रूव करना चाह रहे थे, ठीक है। For the right reasons he wanted to be the best. अच्छे रीजंस के लिए वो बेस्ट बनना चाहते थे। समझे कि वो कॉम्पिटिटिव थे लेकिन अच्छे रीजन का वजह से, किसी को हराने के लिए नहीं, खुद का बेस्ट देने के लिए वो कॉम्पिटिटिव थे। And that is one of the ingredients in the making of scientist. और ये अच्छा होना मतलब अच्छे रीजन के लिए जीतना चाहना, जीतने के लिए चाहना, ये एक इंग्रेडिएंट है in the making of scientist. Scientist बनाने के लिए ये एक मसाला के रूप में काम करेगा, ठीक है। साइंटिस्ट बनाने के लिए क्या क्या चाहिए? सबसे पहले आपको फर्स्ट रेट माइंड, एक काफ़ी ब्राइट माइंड चाहिए। उसके साथ साथ आप उसमें क्या डाल दीजिए, curiosity डाल दीजिए, ठीक है। और फिर मिक्स कर दीजिए उसमें will to win for right reason, सही रीजन के लिए जीतने का चाह, ये चीज़ उसमें मिला दीजिए। अगर आप ये तीनों चीज़ को मिला देंगे ना तो आपको क्या मिलेगा, एक साइंटिस्ट मिलेगा। मतलब ये साइंटिस्ट बनाने का रेसिपी है, ठीक है। Ebright में ये सभी क्वालिटीज़ था। From the time the book The Travels of Monarch X opened the world of science to him, Richard Ebright has never lost his scientific curiosity. ये बुक का तो इंपॉर्टेंट रोल है ही, पहले ही हमने देख लिया था। तो ये बुक ने उनका साइंस में इंटरेस्ट जगा दिया और तब से जो इंटरेस्ट जगा तब से उन्होंने अभी तक कोई भी मतलब वो इंटरेस्ट में कमी नहीं आया है, ठीक है। बस इसी के साथ ये चैप्टर एंड होता है। ये ऑथर का नाम है, समझे कि नहीं। अभी तक जितना भी पढ़ाए हैं कुछ क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं ताकि आपको आपका माइंड ओपन हो जाए कि ऐसा ऐसा क्वेश्चन आता है। ये देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस निकाल के रखे हैं, ये सारा क्वेश्चन आंसर वेबसाइट में दे दिए डाउनलोड करने के लिए। अभी आप सिर्फ समझिए, कुछ क्वेश्चन छाट के रखे हैं। लिखा है कि आप डॉक्टर यूखार्ट के बारे में क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं इस स्टेटमेंट से। Ebright बोलता है कि एवरी वन एज्यूम्ड कि ये स्पॉट सिर्फ सजाने के लिए है, लेकिन डॉक्टर यूखार्ट इस बात को मानते नहीं है। तो डॉक्टर यूखार्ट का के बारे में क्या पता चलता है इस लाइन से? तो यही पता चलता है कि वो ऐसे साइंटिस्ट थे जो क्वेश्चन करते थे एजम्पशन को, वो विलिंग थे इन्वेस्टिगेट करने के लिए ऑल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस, वो क्यूरियस थे, ओपन माइंडेड साइंटिस्ट थे। ही वॉज not content यानी satisfied to simply accept conventional wisdom. पहले से जो बात चला आ रहा है उसको मानने के लिए रेडी नहीं थे, उसको क्वेश्चन करने का दम रखते थे वो। तो स्टेट एनी वन, कोई एक कंक्लूजन बताना था, हम यहाँ पे चार लिख दिए हैं, तो आप कोई भी ये सब याद कर सकते हैं, ठीक है। ये वेबसाइट में भी है, अभी आप सिर्फ समझिए। अगला क्वेश्चन देखिए, क्या आपको लगता है कि रिचर्ड की जो मम्मी थी कुछ ज़्यादा ही इंटेलिजेंट थी, ज़्यादा ही दखल दे रही थी अपने बेटे की ज़िंदगी में, ज़्यादा ही मतलब दिमाग लगा रही थी, ऐसा कुछ था क्या जब वो उन्हें कैमरा, टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप ये सब खरीद के देते हैं? क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं ना जो कैमरा लेंगे वो तोड़ फोड़ के फिर ख़राब कर देंगे, बिगाड़ देते हैं, वो पैसे से और बिगड़ जाते हैं। तो क्या उसकी मम्मी भी कहीं ये खतरा मोल रही, मोल ले रही थी क्या रिचर्ड, रिचर्ड को लेके? दो रीज़न बताइए अपने आंसर को सपोर्ट करने के लिए। तो सबसे पहले तो नो, हम ये नहीं मानते हैं कि रिचर्ड की मम्मी ज़्यादा ही दखल दे रही थी।
क्यों? क्योंकि दो रीजन हम यहाँ पे ये दे रहे हैं। पहले तो रिचर्ड की मम्मी जो थी उसे सपोर्ट कर रही थी उसके पैशन साइंस के लिए, ठीक है, उसको सपोर्ट कर रही थी। और साइंस में, साइंस का पढ़ाई के लिए जो जो टूल्स चाहिए वही वो खरीद के देती है, जो जिससे और हेल्प मिलता है, ठीक है। खेलने के लिए तो नहीं दी थी ये सब इंस्ट्रूमेंट। दूसरा, Richard mother was investing in his future. She knew that a good education and a strong foundation in science would give him many opportunity in life. समझ गए, एक टाइप का इन्वेस्टमेंट था, ना कि फालतू का खर्च था, ठीक है। ऐसा भी क्वेश्चन आता है। अब हमने पूरा चैप्टर में लगा कि हम इंग्लिश नहीं साइंस पढ़ रहे हैं, डीएनए वगैरह सब पढ़ लिया हमने, ठीक है, प्यूपा, वो गोल्डन स्पॉट, हार्मोन सब हमने पढ़ा, लेकिन उतना साइंटिफिक क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि ये इंग्लिश का पेपर है। आप समझिए, तो क्वेश्चन इस टाइप से आता है कि मम्मी का रोल क्या था, मम्मी कुछ ज़्यादा तो दिमाग नहीं लगा रही थी। ऐसा भी पूछ सकते हैं कि बताइए आपकी मम्मी आपको सपोर्ट करने के लिए क्या क्या चीज़ करती है, ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन है कि रिचर्ड Ebright कैसे एक ऑलराउंडर थे। तो साइंस में अच्छे थे ही, इसके साथ साथ वो debating, public speaking, canoeing, outdoor activity में अच्छे थे, अच्छे फोटोग्राफर भी थे, ठीक है। तो आपको बहुत बच्चे कमेंट में ये क्वेश्चन भी पूछते हैं कि सर क्या पूरा क्वेश्चन आंसर याद कर लेना है क्या? तो नहीं, ऐसे आप कितना याद कीजिएगा, नहीं सकिएगा उतना याद करने। आपको क्या करना है, ये सब कीवर्ड याद करना है कि सिर्फ साइंस में ही नहीं, डिबेट, पब्लिक स्पीकिंग, ये सब वर्ड याद कर लीजिए बस, फोटोग्राफी, ये सब में अच्छे थे। बाकी आप इसको बना के खुद से लिख सकते हैं। एग्जाम में एग्जामिनर ये सब वर्ड देखेगा कि ये सब वर्ड है कि नहीं आपके आंसर में, बस मार्क्स दे देंगे, ठीक है। चलिए ये देखिए, curiosity का क्या इंपॉर्टेंस है साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन और डिस्कवरी में, मतलब साइंटिस्ट बनने के लिए curiosity का क्या रोल है वो बताइए स्टोरी के रेस्पेक्ट में। तो देखिए एग्जाम्पल्स लेना है इस स्टोरी से। तो पहला पॉइंट है कि curiosity is extremely important. Curiosity leads a person to question things around them, जिससे नया डिस्कवरी में हेल्प मिलता है, ठीक है। पहला, ये रिचर्ड Ebright का curiosity ही था जिससे कि वो बटरफ्लाई कलेक्ट किए, फॉसिल्स, कॉइन्स, ये सब कलेक्ट किए, जिसके उनका एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बना आगे के साइंटिफिक परसूट के लिए। दूसरा, ये उनका curiosity ही था कि वो बटरफ्लाई के अलग जीवन के बारे में अलग-अलग चीज़ को मतलब क्वेश्चन किए। वो पूछने लगे कि सोचे कि डिजीज़ का कारण क्या है। फिर उनका curiosity का ही नतीजा है कि वो इस 12 गोल्डन स्पॉट का यूज़ पता कर पाए, curiosity का वजह से ही। अगर ये curiosity नहीं होता तो कभी वो सोचते ही नहीं कि ये गोल्डन स्पॉट का काम क्या है, ना वो हार्मोन डिस्कवर कर पाते और ना ही जो न्यू थ्योरी है सेल्स के बारे में वो भी नहीं डिस्कवर कर पाते। चलिए ऐसे करके आपको आंसर देना है। ये क्वेश्चन देखिए, बोलेंगे कि मान लीजिए कि रिचर्ड की मम्मी को एक टॉक शो में इनवाइट किया गया रिचर्ड के ग्रेजुएशन के बाद कि आप बताइए अपने बेटे के सक्सेस के बारे में आप क्या क्या फील करती हैं। तो आप भी उस टॉक शो को अटेंड करने गए थे, आप जो स्टूडेंट है आप भी गए थे अटेंड करने, और बताइए कि आपको उनकी माँ का कौन सा बात सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और क्या बताता है ये उनके बारे में। ऐसा क्वेश्चन आता है। देखिए तो आपको खुद से, आप खुद ही इमेजिन करना पड़ेगा मन में कि आप उनकी माँ को बोलते हुए सुन रहे हैं। आप सोचिए कि उनकी माँ क्या-क्या बोल सकती है अपने बेटे के बारे में। तो देखिए, आप बोलेंगे the most memorable thing Richard की मम्मी ने, ने जो कहा टॉक शो में वो ये था कि I am not sure what I did right, कि मुझे पता नहीं मैंने सही किया था कि नहीं अपने लाइफ में रिचर्ड को इतना सारा इक्विपमेंट देके। But I always try to support Richard interest and encourage his curiosity. I think that's the most important thing parents can do for their children. ठीक है, ऐसा आप कुछ और भी लिख सकते हैं, जरूर, जरूरी नहीं है कि यही लिखना पड़ेगा आपको। फिर this reveals rich, आप तो ये क्या रिवील करता है ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो ये रिवील करता है कि रिचर्ड की मम्मी काफ़ी सपोर्टिव थी, इंकरेजिंग पेरेंट थी। वो अपने बेटे का इंटरेस्ट, curiosity इनको वैल्यू की और एक ऐसा इन्वायरमेंट दी जहाँ पे बच्चे का जो curiosity है और जो नॉलेज है वो और बढ़ पाए। She understood that she didn't need to have all the answer, uh, she didn't need to have all the answer herself. वो समझ गई थी कि बच्चे का सारा क्वेश्चन का आंसर खुद नहीं देना है। वो बस क्या कर रही थी, अपने बच्चे को ऐसा रिसोर्सेस और इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रही थी जिससे बच्चा खुद आंसर ढूंढ पाए। I believe that Richard's mother words are valuable reminder to all parent. ठीक है, we should support our children's interest and encourage their curiosity. We should always be willing to learn with them and help them to find resources they need. समझ गए? चलिए ऐसे बना के लिखना है, कुछ याद नहीं करना है आपको। अगला क्वेश्चन है the will to win for right reason was the quality that Richard had. Richard में ये क्वालिटी तो था कि उन्हें जीतना था, लेकिन सही रीजन की वजह से जीतना था, उन्हें अपना बेस्ट देना था, ना कि किसी को हराने के लिए जीतना था। तो do you think this quality alone can help us accomplish great feats, why और why not? तो क्या सिर्फ इसी क्वालिटी का बेसिस पे आप बड़े-बड़े काम कर सकते हैं क्या? अगर हाँ तो क्यों, अगर ना तो क्यों नहीं? तो देखिए, the will to win for right reasons can help us accomplish great feat, but it is not the only quality that is necessary. यहाँ पे अलोन सिर्फ आप इसी क्वालिटी से क्या कुछ कर पाएंगे? नहीं, आपको और भी दूसरे चीज़ चाहिए, जैसे कि हार्ड वर्क, डेडिकेशन, perseverance, ये सब चीज़ चाहिए। ये जो will to win है ये हमें मोटिवेट कर सकता है कि हम और मेहनत करें, नेवर गिव अप करें on our goals. It can also help us overcome challenges and setbacks. However, it is important to have the right reasons for waiting to win. If we are only motivated by the desire to be better than others or to gain fame or fortune, then our success will be hollow. ऐसा कुछ बना के लिख देना है, ठीक है। True success comes from winning for the right reason, such as to make a difference in the world or to achieve our personal best. When we have the right reasons for wanting to win, we are more likely to stay focused and motivated, even when things get tough. समझ गए? सिंपल इंग्लिश से समझाने का जरूरत तो है नहीं। चलिए, तो ऐसा ही कुछ पढ़ के आप बना के खुद से भी लिख सकते हैं। तो बस ये सब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था जो कि आपको एक मतलब दिमाग खोला हुआ कि इस चैप्टर से कैसा क्वेश्चन आता है। तो आप समझ गए कि उतना डीपली मतलब जो साइंटिफिक कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर क्वेश्चन तो नहीं आएगा, बस आप चैप्टर से क्या-क्या सीखे, एक साइंटिस्ट बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ चाहिए, उसमें माँ का रोल, बुक का रोल, टीचर्स का रोल, ये सब चीज़ पूछा जाएगा, ठीक है। तो वो चीज़ नई चीज़ आप तैयार कीजिए।
इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो सब हम कंपाइल करके इस जगह पे वेबसाइट पे दे दिए हैं। आपको मिलेगा कैसे, आप सिंपली गूगल में सर्च कर दीजिए चैप्टर का नेम, जैसे कि The Making of a Scientist और Class 10 important questions by CBSE Guidance। Last में ये जरूर ऐड कर दीजिए by CBSE Guidance। Simply chapter name और बाई CBSE Guidance लिख के भी सर्च करेंगे गूगल में तो पहले नंबर पे आपको मिल जाएगा। वहाँ से जाके आप उस पूरा क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ डाउनलोड करके प्रिंट आउट ले लीजिए और उसको बार बार पढ़िए और उसमें जो कीवर्ड है उसको अंडरलाइन कर दीजिए, ठीक है। ऐसे करके तैयारी कीजिए, इस चैप्टर से जो भी क्वेश्चन आएगा आप टैकल कर पाएंगे, समझे कि नहीं। चलिए, उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी चीज़ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चैनल पे और भी वीडियोज़ है अलग अलग सब्जेक्ट के, मैथ, साइंस, इंग्लिश, एसएसटी, आप उनको देखिए, आपको उनसे भी काफ़ी हेल्प मिलेगा। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.